हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला यहाँ पे Pretoria Capitals बनाम एक बहुत बड़ी टीम डर्बन सुपर जायंट्स जो खेल रही है बहुत अच्छी क्रिकेट एंड गेम पे गेम जीतती आ रही है। तो एक बहुत इंटरेस्टिंग मुकाबला होगा यहाँ पे एट द सेंचुरियन, जहाँ पे हमने देखी कुछ इंटरेस्टिंग चीजें। इस गेम में हम कवर करेंगे क्या है की Matchups, कौन से इस गेम के की प्लेयर्स, क्या है एक्सपेक्टेड इलेवेंस एंड क्या होगी आपकी fantasy team based on the same, followed by grand league option. So start to end बने रहेगा and remember to hit the like button ताकि ये कंटेंट और लोग तक पहुंच पाए। चलते हैं आज के प्रीव्यू की तरफ। PC vs DSG का ये मुकाबला होगा at the Super Sport at Centurion. Win prediction मेरा इस गेम है डीएसजी की तरफ, एज ऑब्वियसली बहुत बेहतर क्रिकेट खेल रहे हैं वो, सो ऑफ कोर्स उनके जो चांसेस है वही हिसाब से काफी बेहतर रह जाते हैं। अब याद रखिए कि आप इस विन प्रेडिक्शन का क्या कर सकते हो, आके Real11 पे आप अपने विन प्रेडिक्शंस के साथ रियल मनी जीत सकते हो। सिंपली अपने विन प्रेडिक्शन यहाँ पे डालिए। जैसे अगर आपको लगता है Australia will win the first test match, तो आप येस मार्क करिए एंड आप जीत सकते हो रियल कैश प्राइजेस। हमारा Real11 का Refer Code है FCPVIREN and refer code as well as link is in the description of this video, so sign up right away. अब चलते हैं आगे के प्रीव्यू की तरफ। रेगुलर होंगे हमारे mini GL, small leagues, no changes there. And remember to join us at the rate fantasycricpro on Twitter and Telegram. जो भी फाइनल टीम्स है, अपडेट्स है, सब कुछ आपको वहीं पे मिल जाएंगी। एंड अगर आप नए हो इन वीडियोस पे तो बेल आइकन जरूर क्लिक करेगा ताकि आपको आगे के सारे वीडियोस के अपडेट्स आते रहें। एंड अगर आपको कंटेंट पसंद आए तो बिल्कुल कमेंट करते रहेगा। वेदर रिपोर्ट की बात की जाए तो slight chances of weather interrupting this game, तो don't be surprised अगर वापस यहाँ पे बादल खुल जाएं, क्योंकि जैसे मैंने कहा है throughout the South Africa 20 हमने क्या देखे है, बहुत सारे रन्स एंड बहुत सारी बारिश। So expect more of the same. Pitch report की बात की जाए तो one of the best track Centurion. Last game में भी हमने यहाँ पे 200 दोनों साइड से देखा था। बट एक इंटरेस्टिंग बात जब मैंने पिच पोस्ट मैच रिपोर्ट देखी तो मिलर ने कहा कि पिच उन्हें लगा थोड़ी सी स्लोअर साइड पे थी, वाइल जनरली यहाँ पे बॉल काफी कैरी करती है, तो उन्हें लगा कि थोड़ा सा स्लोअर था। एंड फिर जब जाके मैंने स्कोर कार्ड देखा, एनगीडी का इंटरव्यू देखा, तो उनके भी स्लो बॉल्स पे काफी हेल्प उन्हें मिली थी। तो मे बी ये एक हिंट है कि मे बी इन टाइप के बॉलर्स को कुछ यहाँ से मदद मिल जाए एंड फैंटेसी टीम में ये एक क्यू आप लेकर जा सकते हो। चलते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की तरफ। So we start with DSG. एकदम सिमिलर 11 में एक्सपेक्ट कर रहा हूं मैं। अभी तक सरप्राइज हूं कि काइल मेयर्स क्यों नहीं है स्क्वाड में in place of Keemo Paul, क्योंकि बॉलिंग उनकी खास कुछ मौका आ नहीं रहा है। इनके पास इतने सारे बॉलर्स है कि कीमो पॉल का एक आध ओवर यहाँ पे कट गया तो उन्हें कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। एंड वाइल Pretoria Capitals की बात की जाए तो वो एक ही स्लॉट होगा between Migael Pretorius and Hardus Viljoen, या तो मिगेल प्रिटोरियस आ सकते हैं डैरेन डुपविलियन की जगह पर। तो वही एक चेंज मुझे लग रहा है, बाकी उसके अलावा एक सिमिलर टीम यहाँ पे आपको देखती हुई उतरती हुई देखनी चाहिए। Remember to sign up on my master 22 दोनों ऐप्स है no GST and Exchange22 पे नो टीडीएस नो जीएसटी। आपको क्या करना है Exchange22 पे सिंपली जाके अपने प्रिडिक्शंस करने हैं, आपको क्या लगता है कौन से इंडिविजुअल प्लेयर्स यहाँ पे अच्छा करेंगे। जैसे मुझे लगा कि सिंह का एक अच्छा दिन होगा इन बैंगलोर, तो मैंने उनके 9 शेयर्स खरीद लिए एंड जैसा आप देख सकते हो कि मैंने लिया उस शेयर को 225 के लिए। एंड यहाँ पे एक कैप रहता है कि अगर समझिए उनको 50 पॉइंट मिले तो मुझे मिल जाएगा डबल प्राइस। अब अगर मैंने प्लेयर को इंश्योर किया तो मुझे 90 तक भी प्रॉफिट वहां हो जाता। तो एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट एंड यहाँ पे मैं काफी मैचेस खेलता हूँ एंड I think एक काफी यहाँ पे आप देख सकते हो even in the South Africa 20 अच्छे खासे गेम्स गए हैं। So remember to sign up right away. App का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और एक यूनिक कॉन्सेप्ट है ये। अब चलते हैं towards the Pretoria Capitals. Phil Salt to start the attack. अच्छा पिच, फॉर्म अच्छा, बट यहाँ पे लास्ट गेम पे डक पे आउट हो गए थे, रिमेंबर that. But उसके अलावा I think एक काफी अच्छी चॉइस होंगे इन कंडीशंस में एट सेंचुरियन। I think एक सस्पेक्ट, सस्पेक्ट रिकॉर्ड है एवरेज के टर्म्स में, बट स्ट्राइक रेट काफी अच्छा एंड विकेट कीपिंग भी करेंगे तो छोड़ के तो कोई भी पॉइंट नहीं बनता, स्पेशली आपके स्मॉल लीग टीम्स में। फिर चलते हैं Will Jacks की तरफ versus Durban Super Giants, one match 56 runs and at Centurion, बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड इनका। मेरे लिए अगेन एक top captaincy vice captaincy choice बनेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइसेस आपको मिलेंगे यहाँ पे थ्रू आउट द प्रीव्यू, ना कि ड्यूरिंग द टीम, क्योंकि बहुत लोग क्या करते हैं जाके टीम के पार्ट पे स्किप कर लेते हैं, वहीं पे वीडियो देख लेते हैं, तो उनके लिए आपको वापस स्क्रॉल बैक करना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तूनिस डेब्रून एक ठीक ठाक चॉइस है, फॉर्म कुछ खास नहीं, off late except for South Africa 20 कुछ खास कंपेटिटिव क्रिकेट इन्होंने खेली नहीं है। सो, करंटली तो मेरी बेस टीम में नहीं रहेंगे क्योंकि एक अच्छी बैटिंग पिच है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। राइली रसो अच्छे फॉर्म में, पिच अच्छी and versus Durban Super Giants इनका रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब, बट अगर हम इस पिच को फ्लैट कहा जाए तो वो हिसाब से वापस इन्हें ड्रॉप करना मुश्किल होगा। Average of 25, strike rate of 150 and सामने I don't think कि ऐसा कोई ऑफ स्पिनर जो इन्हें परेशान कर पाए। सो राइली रसो अगेन और top pick for you to go with. Colin Ingram वापस सिमिलर टाइप के बैटर है बट थोड़े और ओल्ड हो गए हैं, इतना कंपेटिटिव नहीं क्रिकेट खेलते in comparison to Rilee Rossouw, तो अभी के लिए टीम में नहीं रहेंगे। बट क्योंकि सामने केशव महाराज एंड जे जे स्मट्स, उनको ये मैचअप बहुत पसंद है to hit at on the leg side, तो वो हिसाब से वापस ग्रैंड लीग में एक अच्छी पिक ये बन सकते हैं। कॉर्बिन बॉश ठीक ठाक चॉइस है, कैप्टन ने इन पे अच्छा कॉन्फिडेंस दिखाया पहले दोनों मैचेस में, अच्छे खासे ओवर्स डाले इन्होंने, तो वापस अगर खेलते हैं with the bat and with the ball इनका कंट्रीब्यूशन ठीक ठाक रह सकता है, तो ट्राई करने लायक होंगे बिल्कुल। जेम्स नीशम इंपॉर्टेंट रोल रहेगा इनका, 2 से 3 ओवर डाल रहे हैं हर गेम में, बैटिंग भी important position in the finishing order में कर रहे हैं, तो बेस टीम में बिल्कुल रहेंगे। आपको बस यही सोचना है कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया ना या नहीं, फर्स्ट बॉलिंग में वाइस कैप्टनसी चॉइस बिल्कुल बन सकते हैं।
ईथन बॉश बहुत उम्मीदें थे इनसे इनसे बट अब तक कुछ खरे नहीं उतर पाए, कुछ खास मिला नहीं इन्हें from the pitches versus Durban Super Giants. Last year two matches two wickets and at Centurion seven matches five wickets and not too many run. So अभी के लिए not in my base team क्योंकि बैटर्स एंड कीपर्स आपके पास बहुत सारे हैं। Adil Rashid right arm leg spinner, वापस ये पिच इन्हें सूट नहीं करेगी। At Centurion four matches six wickets, maybe second innings में आप इन्हें कंसिडर कर सकते हो क्योंकि सेंचुरियन में एक पैटर्न देखा हमने कि पहले बैटिंग वाली टीम इतने सारे रन बना देते हैं कि सेकंड बैटिंग में अंडर प्रेशर विकेट्स जाते हैं, चाहे वो स्कोर चेज हो या ना हो, बट अंडर प्रेशर ज्यादा विकेट्स गिरते हैं, तो वो हिसाब से एक ठीक ठाक चॉइस ये बन सकते हैं। डैरन डुपरविलियन, मैंने पहले भी कहा था कि ये डेथ में पिटेंगे, लास्ट मैच में वापस डेथ में पिटे ये। मैं सरप्राइज हूँ कि अब तक मिगेल प्रिटोरियस इनके स्लॉट में क्यों नहीं खेल रहे। फर्स्ट बॉलिंग में फिर भी ट्राई कर सकते हो एंड सेकंड बॉलिंग में अगर आपको लग रहा है वापस एक बड़ा स्कोर बन जाएगा अंडर प्रेशर, बट अगेन ये एक ग्रैंड लीग पिक है। मिगेल प्रिटोरियस, मैं जैसा कहता आ रहा हूँ, with the bat win the ball, इनकी वैल्यू बहुत बढ़ेगी एंड ये आपको बैटिंग डेप्थ भी देंगे। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ये पूरे चार ओवर्स डालेंगे, but two overs and a few runs can be handy, but वापस just a grand league choice. Wayne Parnell fit of course खेलेंगे। Kyle Verreynne I don't think अब तक फिट आएंगे इस टीम में। अब चलते हैं डर्बन सुपर जायंट्स की तरफ जो स्टार्ट करेंगे attack with Quinton de Kock. इनका फॉर्म एक कंसर्न रहा है, इनके पास तीन कीपर्स हैं, सबसे खराब फॉर्म इनका है, बट कीपिंग यही कर रहे हैं, ओपनिंग यही कर रहे हैं with in the batting order and at Centurion 16 matches 668 run 44 की एवरेज, तो वापस आप बेस टीम में इन्हें नहीं छोड़ सकते। मैथ्यू ब्रेट्सकी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं लास्ट कुछ गेम से, हर गेम में इनकी अच्छी पारी आ रही है at the start and versus pace versus spin दोनों के सामने इनके पास एक ठीक ठाक गेम है, तो डेफिनेटली एक अच्छी choice in your base team. Nicholas Pooran वापस a really good pick for you to try क्योंकि एक अच्छे खासे स्पिनर स्पिन हिटर है in the middle overs and हमने देखा है प्रिटोरिया कैपिटल्स की जो बॉलिंग है एक बहुत बड़ी कंसर्न है। आप यहाँ के आदिल रशीद एक गूगली डाल दे तो अलग बात है, बट उसके अलावा मैं नहीं देख पा रहा कि कौन इनका विकेट ले पाएगा अनलेस ये एक बहुत ही ज्यादा खराब शॉट खेल जाए। एंड एनरिक क्लासन आएंगे right in the same category क्योंकि ये दोनों जो प्लेयर्स है स्पिन अच्छा खेलते हैं एंड प्रिटोरिया के मेन सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर कौन है, आदिल रशीद। तो आदिल रशीद का अगर थ्रेट यहाँ पे निकल गया तो ये दोनों बैटर्स तो आपके लिए top captaincy vice captaincy choices, आपके जो विकेट कीपिंग सेक्शन है वहीं से आपके top captaincy vice captaincy choices निकल के आएंगे। जॉन जॉन स्मार्ट्स आ सकते हैं वन डाउन अगर जल्दी विकेट गिर गया, आएंगे एट this number अगर जल्दी कोई विकेट ना गिरा। अब मिडिल मिडिल ऑर्डर में प्रिटोरिया कैपिटल्स के बाद पास बहुत सारे लेफ्ट हैंडर्स है, सो I don't know कि विद the ball ये कितना काम आएंगे इन दिस गेम, बट फिर भी क्योंकि बैट के साथ फॉर्म अच्छा है, ये एक बैटिंग पिच है, तो एक ठीक ठाक पिक बन जाएंगे। कीमो पॉल नहीं लेना, मतलब मैं क्या के, के, किस और तरीके से डिस्क्राइब कर सकता हूँ कि प्रॉब्लम क्या है, ये आते हैं कभी 2-3 ओवर डाल लेते हैं, कभी एक ओवर भी नहीं मिलता, बैटिंग कभी 1 डाउन आ जाते हैं, कभी 4 डाउन आ जाते हैं। तो Keemo Paul, Wiaan Mulder, Dwaine Pretorius, ये तीनों सेम कैटेगरी में यहाँ पे आते हैं। एंड वियान मुल्डर तब काम आते हैं जब स्टार्टिंग में न्यू बॉल हेल्प हो, ड्वेन प्रिटोरियस तब काम आते हैं जब पहले बॉलिंग में डेथ ओवर्स में इनका काम बनता है एंड प्लस इन्हें फिनिशिंग ऑर्डर में मौका मिले। एंड कीमो पॉल तब काम आते हैं जब ऑन अ गुड लेंथ आपको वहां पे बॉल होल्ड करती है, तब इस टाइप का बॉलर काम आता है। बट प्रॉब्लम क्या है, हमें पिच रिपोर्ट नहीं मिल रही, 5 मिनट पहले पिच रिपोर्ट आ रही है। अब तक इन तीनों बॉलर्स में से एक ने भी एक मैच में पूरा कोटा नहीं किया, बैटिंग भी इनकी कोई पोजीशन फिक्स नहीं, तो मैं क्या बेसिस पे आपको कह सकता हूँ कि इन प्लेयर्स को लो। इनका जो डेटा भी है कुछ खास आपको नहीं इंडिकेट कर रहा। विद ड्वेन प्रिटोरियस फिर भी एक मैच में 2 विकेट्स है versus Pretoria Capitals, and based on जो लुंगी एनगीडी ने कहा कि स्लो बॉल यहाँ पे ग्रिप कर रहे थे, इनके जो मेन स्लो बॉल एक्सपोनेंट होंगे वो डीएसजी के लिए यही होंगे, ड्वेन प्रिटोरियस। तो वो हिसाब से आई थिंक इन तीनों में से अगर मुझे एक के साथ जाना है तो first in the order will be him, second will be Keemo Paul and third will be Wiaan Mulder. But अगर आपकी टीम ऐसी बन पा रही है तो आप एक आउट ऑफ 3 ही चुन लो, क्योंकि आपके पास बहुत सारी दूसरी चॉइसेस हैं। तो सॉरी थोड़ा शॉर्ट में यहाँ पे एक्सप्लेन किया, बट तीनों एक ही कैटेगरी में आ रहे हैं in terms of opportunity. And अगर आपको अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिल रही है इन द गेम तो आप चाहे कितने भी अच्छे प्लेयर हो कुछ फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर आप सिर्फ फील्डिंग कर रहे हो तो वो फैंटेसी के लिए काफी नहीं, अनलेस आपको 5 कैचेस एक दिन पे मिल जाए। केशव महाराज 2 से 3 ओवर्स डाल रहे हैं वापस इस ग्राउंड पे, जो काइंड के कंडीशंस है वो इन्हें बिल्कुल सूट नहीं करेंगे एंड बाउंड्री शॉट है, राइली रसो बिल्कुल टारगेट करने की कोशिश करेंगे। जैसे मैंने कहा अगर एक बुरा शॉट खेला गया तो ऐसे बॉलर्स को विकेट्स मिलेंगे, एल्स विकेट्स मिलना बहुत मुश्किल है अनलेस ये सेकंड इनिंग्स में आके अंडर प्रेशर विकेट्स ले जाए। रिचर्ड ग्लीसन अच्छा खासा मौका मिल रहा है इन एवरी गेम, 4-4 ओवर्स डाल रहे हैं ये एंड रीस टॉपली, वापस दोनों similar category in terms of opportunity, क्योंकि जितना भी मार खाया इन्होंने फिर भी इनको पूरे ओवर्स मिले। तो ये एक डीएसजी का लॉजिक मुझे नहीं समझ में आता कि टैक्टिकली एक ऐसा सोच रहे हैं, बट वर्सेस Pretoria Capitals 2 मैचेस में सिर्फ 1 wicket, at Centurion 1 match 1 wicket, तो रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, पहले बॉलिंग करते हैं then also worth considering, but I think based on the team balance यहाँ पे जो भी हमने देखा है, जो भी डेटा देखा है, जो भी पिच रिपोर्ट देखी है, I think your most important section will again be the wicket keeping and batting section. Dala, Subrayen, Tony de Zorzi, Kyle Mayers all unlikely to play. Matchups की बात की जाए तो यहाँ पे ऑइनरिक क्लासन वर्सेस आदिल रशीद, जैसे मैंने कहा आदिल रशीद एक बड़े थ्रेट बन सकते हैं, बट डेटा क्या बोल रहा है, डेटा ये बोल रहा है कि 25, 14, 2 विकेट्स तो 2 बार आउट हुए हैं, बट स्ट्राइक रेट भी यहाँ पे अच्छा खासा। John John Smuts versus Corbin Bosch 4 और 7 2 विकेट्स, तो अगर जॉन जॉन स्मट्स पे आपको कोई डाउट है कि लूं नहीं लूं, ये मैचअप में भी आपको एक और हिंट दे दे कि आप क्या कर सकते हो। Will Jacks versus Reece Topley, जैसे आपने देखा होगा रीस टॉपली के कार्ड में Matchups कुछ खास नहीं, एंड यहाँ पे आप देख रहे हो क्यों।
Sorry for the power outage there, but yes, जैसे मैं कहा कह रहा था 43 ऑफ 19 एंड यहाँ पर कोई भी डिसमिसल नहीं, तो काफी खराब Matchups यहाँ पे स्पेशली फॉर रीस टॉपली। तो again something very interesting for you to watch out for. अब चलते हैं हमारे आज के फैंटेसी टीम की तरफ। So we start with our fantasy team now. Start करेंगे विद द कीपिंग सेक्शन. यहाँ पे Nicholas Pooran, Heinrich Klaasen, Phil Salt and Quinton de Kock. आप तीनों में से किसी को छोड़ सकते हो, किसी को भी नहीं, at least not in your small league teams. तीनों ही एकदम क्लासी बैटर्स एंड फॉर्म ऐसा है, पिच ऐसी है यार कि कोई भी एक यहाँ पे चल गया ना आपने छोड़ दिया तो वहीं पे आपका गेम खत्म। बैटिंग सेक्शन से राइली रसो एंड मैथ्यू ब्रेट्सकी वापस टॉप फॉर्म में चल रहे हैं एंड वापस पिचेस का स्टाइल ऐसा that very dangerous for you to leave either of them. And in the all-rounder section, Will Jacks, James Neesham दोनों टॉप चॉइसेस। ड्वेन प्रेटोरियस जैसे मैंने कहा तीनों ऑलराउंडर्स में से वही होंगे एक top pick. John John Smuts को पे आप क्यों रिस्क ले सकते हो, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। And in the bowling section Reece Topley and Richard Gleeson are my top picks. Captaincy vice captaincy बात की, की बात की जाए तो नहीं बात की जाएगी क्योंकि ऑलरेडी बात कर दी गई है इन द कार्ड सेक्शन. तो अगर आपने प्लेयर कार्ड्स नहीं देखे तो अभी के अभी जाके थोड़ा सा पीछे स्क्रॉल करिए, वहां पे मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन सब ऑलरेडी मेंशन कर दिए हैं, तो जाके अभी स्क्रॉल करके बिल्कुल देख लीजिएगा। एंड एक remember to join your small leagues on MyMaster11. जैसे आप देख सकते हो जब आप Dream11 पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर रहे हो 299 एंट्री फीस भरते हो फॉर योर 1000 रुपीज का प्राइस पूल, बट यहाँ पे आप 275 भर रहे हो और आपको मिल रहे हैं वही 1000 रुपए, तो 25 रुपए आपके बच रहे हैं। साथ साथ में जो कमीशन आपका बचता है प्लस हमें भी वो सपोर्ट मिलती है। So remember to sign up on MyMaster11 right away. Refer code है FCP एंड आपका लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब चलते हैं ग्रैंड लीग। तो ग्रैंड लीग ऑप्शंस की बात की जाए, लो सिलेक्ट डार्क हॉर्स पे कॉर्बिन बॉश, जैसे मैंने कहा based on value, opportunity and the fact कि कैप्टन ने इन पे बहुत ट्रस्ट दिखाया in the first set of games, तो मे बी वापस इन्हें उतना मौका मिल जाए। And high select droppers bomb QD के प्योरली बेस्ड ऑन फॉर्म, क्योंकि अब तक कुछ स्टार्ट्स मिले हैं बट कन्वर्ट बिल्कुल भी नहीं किया है। सो ग्रैंड लीग्स में बिल्कुल ये चांसेस ले सकते हो। अभी के लिए मेरे जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइसेस है वो है क्लासन, पूरान, सॉल्ट एंड जैक्स। मैंने अभी के लिए यहाँ पे कोई भी GLCVC choices for bowling second, bowling first के हिसाब से नहीं बताया, एज मुझे लगता है कि ये गेम में पिच रिपोर्ट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी। So based on the pitch अगर वो हमें इंफॉर्मेशन मिलती है मैं आपको बता दूंगा ऑन टेलीग्राम। टेलीग्राम पे जरूर जुड़ेगा, लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Remember to like, comment, share and subscribe, and just for fun predict in the comments आपको क्या लगता है कितने रन बनाएंगे आज क्विंटन डिकॉक। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.